वीडियो में आपके लिए बहुत इंफरमेटिव लेकर आया हूं इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूं आपको सबको पता होगा कि Battlegrounds Mobile India जो है वह आचुका इंडिया में और उसके Pre-Registration जो है वह स्टार्ट हो चुकी है तो Registration जो है स्टार्ट हो चुकी है हमारे Android users के Registration जो स्टार्ट हो चुकी है लेकिन काइस काफी users का एक डाउट था कि क्या वह गेम जो है Android users के लिए ही आएगा जी हाँ गाइस वह Android users के लिए है अभी लेकिन आगे आने वाले टाइम में iOS के लिए भी जल आ जाएगा लेकिन एक और डाउट था कि क्या वह इमुलेटर प्लेस के लिए आएगा तो गाइस उसका जवाब मैं आपको इस वीडियो में देने कर दो तो गाइस चलिए वीडियो के और बढ़ते हैं जैसा कि आपको पता है Battlegrounds Mobile India एक बहुत ही ट्रेंडिंग गेम होने वाला है आने वाले टाइम के अंदर और मेभी वह जून के मिड़ वीक में जरूर लांच हो जाएगा Android users के लिए तो गाइस इसे में एक सवाल आता है कि वह iOS users के लिए आएगा जरूर आएगा गाइस और क्या emulator users के लिए आएगा तो गाइस का जवाब है वह depend करेगा गाइस क्यूंकि Android में भी क्या है हमारे emulator में डिपेंड करता है version के 4.1 या 7.1 अगर क्राफटन जो है वह 4.1 के लिए Android के लिए निकालेगा तो काफी दिकत हो जाएगी उससे काफी मुश्किल हो जाएगा गेम को लेकिन अगर वह 7.1 के लिए निकालेगी तो बिल्कुल smoothly वर्क जरूर करने वाला है तो गाइस यही चीज मैं आपको बता रहा हूं कि इस टेंशन मतलो मैं आपको बोल रहा हूं सरूर से जरूर क्राफटन जो है वह इमिलेटर में निकालने वाला है हमारा टैटल क्राउंट मोपाइल इंडिया यह मैं आपको शॉरिटी के साथ कहता हूं इस वीडियो में इतना फट्रो में यह मार देने और चैनल को अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं कर दो मठिक कर दो अगर सब्सक्राइब पर फाने वाली वीडियों की नोटीफे केशन सबसे पहले आपको मिलती रहेगी तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जैन चे बाराओ!